Telangana शिक्षक संघों के प्रतिनिधियों ने सीईओ विकास राज से मुलाकात की। विकास राज से मिलने वाले एसटीयू अध्यक्ष सदानंद गौड़, पीआरटीयू Telangana अध्यक्ष चेन्नैया और अन्य शामिल थे। इस मौके पर मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि चुनाव ड्यूटी में भाग लेने वाले करीब एक लाख शिक्षकों को उचित डाक मतपत्र नहीं मिला है। उन्होंने कहा कि केवल पचास फीसदी तक मतदाताओं को ही डाक मतपत्र मिले हैं, बाकी को डाक मतपत्र नहीं मिले हैं।
मेदक और नलगोंडा के अलावा कई जगहों पर चुनाव ड्यूटी में लगे शिक्षकों को पोस्टल बैलेट नहीं मिले हैं। उन्होंने कहा कि हम वोट की कद्र करने वालों को वोट देने का मौका नहीं दिया जा रहा है। इसके बाद सीईओ ने शिक्षक संघों के प्रतिनिधियों को आश्वासन दिया कि 28 तारीख तक सभी को पोस्टल बैलेट उपलब्ध कराकर मतदान करने का मौका दिया जाएगा। शिक्षक संघों के प्रतिनिधियों ने सीईओ से अगले दिन छुट्टी का आग्रह किया, क्योंकि मतदान के दिन उनकी ड्यूटी समस्याग्रस्त क्षेत्रों में रहेगी और इसमें महिला कर्मचारी भी है।
बीआरएस के कार्यकारी अध्यक्ष मंत्री केटीआर ने अंबरपेट निर्वाचन क्षेत्र में एक रोड शो का आयोजन किया। उन्होंने बीआरएस उम्मीदवार विधायक कालूर वेंकटेश को अपना समर्थन दिया।
शाम को अंबरपेट डिवीजन में Ali cafe cross road, Nallakunta fever hospital cross road पर केटीआर रोड शो का आयोजन किया गया। पार्टी के नेता और कार्यकर्ताओं ने बड़ी संख्या में भाग लिया और रोड शो को सफल बनाया। बीआरएस के कार्यकारी अध्यक्ष और मंत्री केटीआर ने कहा कि अगर कांग्रेस आती है तो बिजली नहीं देगी, बिजली होगी तो कांग्रेस नहीं होगी। लोगों को सोचना चाहिए कि क्या ऐसा शासन जरूरी है। उन्हें शर्म आनी चाहिए, कांग्रेस से एक और मौका देने को कहे, भले ही उन्होंने कांग्रेस को 11 बार मौका दिया है। उन्होंने बताया कि राज्य में बीआरएस सरकार के आने के बाद रैतु बंधु, रैतु बीमा, कल्याण लक्ष्मी आदि योजनाएं लागू की जा रही है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शहर के अमीरपेट स्थित गुरुद्वारे में विशेष प्रार्थना की। इस प्रार्थना में प्रधानमंत्री के साथ केंद्रीय मंत्री किशन रेड्डी भी शामिल हुए।
यह गुरुद्वारा सनत नगर निर्वाचन क्षेत्र में आता है। यहाँ बीजेपी उम्मीदवार के तौर पर वरिष्ठ नेता मर्री शशिधर रेड्डी चुनावी मैदान में है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Telangana में तीन दिनों तक चुनाव प्रचार में हिस्सा लिया। हैदराबाद पहुंचने पर उन्होंने अमीरपेट गुरुद्वारे का दौरा किया। उन्होंने स्थानीय लोगों के साथ प्रार्थना की।
सीएलपी नेता मल्लू भट्टी विक्रमार्क ने कहा कि अगर कांग्रेस पार्टी सत्ता में आई तो छह गारंटी लागू करेगी। मदिरा निर्वाचन क्षेत्र के बोनाकल्लू मंडल चोपाकटला पेलम गांव के मंदिर में सौ रुपए के स्टाम्प पर हस्ताक्षर किए और शपथ ली।
अगर वे Telangana में सत्ता में आते तो वे कांग्रेस द्वारा दी गई गारंटी को लागू करने के लिए जिम्मेदार है। उन्होंने मदिरा निर्वाचन क्षेत्र के विकास के लिए खुद को समर्पित करने का वादा किया। उन्होंने कहा कि वह जनता के लिए हमेशा उपलब्ध रहेंगे और उनकी समस्याओं को दूर करने का काम करेंगे। उन्होंने कहा कि राज्य का हित कांग्रेस पार्टी की सर्वोच्च प्राथमिकता है। उन्होंने कहा कि Telangana अपना स्वाभिमान बरकरार रखेगा।
स्थानीय नेताओं का कहना है कि कुतुबुल्लापुर में कांग्रेस का झंडा फहराया जाएगा। उन्होंने कहा कि हनुमंत रेड्डी जरूर जीतेंगे, भले ही वह सत्ता में नहीं थे, फिर भी कई सेवाएं करने के लिए उनकी प्रशंसा की गई। उन्होंने कहा कि बीआरएस सरकार बनने के बाद बेरोजगारों को दिक्कतों का सामना करना पड़ा। इस पर अधिक जानकारी हमारे प्रतिनिधि लावण्या जुबानी सुनिए।
కుత్బుల్లాపూర్ నియోజకవర్గం కొంతమంది యువకులు ఇక్కడ మనతో ఉన్నారు. వాళ్ళని కలిసి తెలుసుకుందాం, అసలు ఇక్కడ పబ్లిక్ పల్స్ ఎలా ఉందో తెలుసుకుందాం. చెప్పండి, మీరు యూత్ కదా, ఇక్కడ ఏ పార్టీ, మీ పేరేంటి ఫస్ట్ చెప్పండి.
నా పేరు మనోజ్ కుమార్, నేను one twenty six division NSUI next upcoming ప్రెసిడెంట్ని.
ఓకే, ఆ, మనోజ్ చెప్పండి, ఇక్కడ అసలు పార్టీ జోరు ఎలా జరుగుతుంది, ఎవరు వస్తారని మీరు ఎక్స్పెక్ట్ చేస్తారు?
సో ఇక్కడ చూసినట్టయితే ఆబ్వియస్లీ ఇక్కడ వచ్చేది కొలన్ హనుమంత్ రెడ్డి అన్న. ఎందుకంటే ఎందుకంటే అన్నకున్న అభిమానం అలాంటిది.
ఎందుకు అంత కాన్ఫిడెన్స్?
ప్లస్ ఇంకొకటి ఏంటంటే అన్-, అన్న ఎన్నో సేవలు చేసిండు.
वरिष्ठ इंटक नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री सर्वे सत्यनारायण ने राज्य के मजदूर वर्ग से अपील की है कि वे नवरत्न जैसे कई सार्वजनिक क्षेत्र के संगठन स्थापित करें और देश में लाखों लोगों को रोजगार के अवसर प्रदान करें, उनकी सामाजिक सुरक्षा के लिए श्रम कानून लाए और कांग्रेस को जिताएं। इस विधानसभा चुनाव में श्रमिक कल्याण चाहने वाली पार्टी ने ऐसा किया है। सर्वे सत्यनारायण ने हैदराबाद के बशीरबाग प्रेस क्लब में आयोजित एक बैठक में ये बात कही।
उन्होंने कहा कि श्रमिकों के सामाजिक एवं आर्थिक शोषण एवं असमानता को दूर करने एवं पूर्ण रोजगार उपलब्ध कराने में कांग्रेस पार्टी सदैव अग्रणी रहेगी। उन्होंने कहा कि यह कांग्रेस पार्टी थी जिसने श्रमिकों को वेतन और काम की सुरक्षा प्रदान कर उनके जीवन स्तर में उत्तरोत्तर सुधार किया। भाजपा की श्रमिक विरोधी नीतियों ने सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों को बंद करने के साथ साथ देश में भयावह बेरोजगारी पैदा की और प्रधानमंत्री मोदी पर सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों को बेचने का आरोप लगाया, जो उनके कॉरपोरेट साथियों को नौकरी के अवसर प्रदान करते हैं। उन्होंने याद दिलाया कि कांग्रेस शासन में वेतन और नौकरी की सुरक्षा में वृद्धि हुई थी और पेंशन प्रणाली भी ठीक से लागू की गई थी।
रक्षा मंत्रालय के तहत भारत सरकार के संगठन मिश्र धातु निगम लिमिटेड ने गर्व से अपनी 50वीं वर्षगांठ मनाई, जो भारत को आत्मनिर्भर भारत बनाने की यात्रा में एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर है।
इस दिन को मनाने के लिए मिधानी में वरिष्ठ अधिकारी और कर्मचारी डॉक्टर आर वी संस्थापक अध्यक्ष तामनकर मिधानी ने प्रतिमा का अनावरण किया। चौड़ी प्लेट के लिए नई आचार बनाने की सुविधा खोली गई। उन्होंने कहा कि मिधानी ने मिश्र धातु के क्षेत्र में एक उज्जवल इतिहास रचा है। उन्होंने कहा कि यह प्रख्यात वैज्ञानिकों और इंजीनियरों के अमूल्य योगदान के कारण अस्तित्व में आया। प्रसिद्ध धातु विज्ञानी और रक्षा धातु कर्म अनुसंधान प्रयोगशाला के प्रमुख मिधानी के संस्थापक निदेशक डॉक्टर आर वी तामनकर ने भारत सरकार के समक्ष एक दूरदर्शी प्रस्ताव प्रस्तुत किया। उन्होंने कहा कि मिधानी भविष्य में शानदार प्रदर्शन करेगी और अनुसूची एक का दर्ज पाने के लिए मंत्रालय द्वारा दिए गए लक्ष्यों को निश्चित रूप से हासिल करेगी।
प्रधानमंत्री मोदी ने सचिवालय तोड़े जाने पर कड़ी टिप्पणी की। चुनाव प्रचार के तहत प्रधानमंत्री मोदी ने महबूबाबाद में बीजेपी की ओर से आयोजित एक जनसभा में हिस्सा लिया। मोदी ने कहा कि बीआरएस प्रमुख और मुख्यमंत्री केसीआर में बहुत अंधविश्वास है।
उन्होंने इस बात पर गुस्सा जताया कि अंधविश्वास के कारण जनता का पैसा बर्बाद हो रहा है। क्या हमें ऐसे मुख्यमंत्री की जरूरत है, उसने पूछा। उन्होंने कहा कि Telangana में बीजेपी पहली बार सत्ता में आएगी।
बीआरएस नेता और सीएम केसीआर ने आगामी चुनाव में उम्मीदवारों के साथ साथ पार्टियों के परिप्रेक्ष्य और इतिहास को देखने के लिए कहा। उन्होंने राज्य का भविष्य तय करने वाले वोट को समझदारी से डालने का आह्वान किया।
वे देखना चाहते हैं कि क्या लिखा है, क्या कीमती है और वोट करना चाहते हैं। केसीआर ने शादनगर में आयोजित जन आशीर्वाद सभा में यह बात कही।
केसीआर चाहते कि लोग देखें कि दस साल पहले Telangana कैसा था।
हुजूराबाद में आयोजित बीजेपी सकल जनुला विजय संकल्प सभा में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने हिस्सा लिया। अमित शाह ने कहा कि बीआरएस और कांग्रेस के बीच त्रुटिपूर्ण समझौता है।
लोग बीआरएस के भ्रष्ट शासन से मुक्ति चाहते हैं। उन्होंने कहा कि कांग्रेस और बीआरएस के बीच अपने उत्तराधिकारियों को पदों पर बनाए रखने का समझौता है। उन्होंने कहा कि यह सरकार ओवैसी के डर से Telangana मुक्ति दिवस का आयोजन नहीं कर रही है।
यह चुनाव का समय है, यह सोचने का समय है कि सरकार ने 10 साल तक क्या किया। भुवनगिरी रोड शो में प्रियंका गांधी ने कहा,
मतदाता यह तय करना चाहते हैं कि आप अगले पाँच साल के लिए किस तरह का शासन चाहते हैं। क्या आपको सरकार से कोई मदद मिल रही है? प्रियंका गांधी ने कहा कि बीआरएस सरकार को लोगों की समस्याओं की कोई समझ नहीं है। नोटबंदी, कोरोना, जीएसटी, आपने बहुत मुश्किलें झेली हैं।
कांग्रेस के नेता कह रहे हैं कि धरनी को खत्म कर दिया जाएगा और पटवारी सिस्टम ला दिया जाएगा। अगर कांग्रेस को 11 मौके दिए जाते तो वह क्या करती। उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी ने सत्ता में आने से पहले रायतू बंधु को रोक दिया था।
केटीआर ने वेलगटूर धर्मपुरी रोड शो में कहा कि केसीआर को घर भेज देना चाहिए कि उन्होंने क्या गलत किया। अगर आप कांग्रेस पार्टी को वोट देंगे तो किसी को न्याय नहीं मिलेगा। अगर केसीआर तीसरी बार जीते तो नई योजनाएं लाएंगे।
पीसीसी चीफ रेवंत रेड्डी ने दोहराकर प्रचार सभा में कहा कि जब Telangana में इंदिरम्मा का राज्य आएगा तो चरालपल्ली जेल में केसीआर के लिए डबल बेडरूम का घर बनाया जाएगा। परियोजनाओं के नाम पर उन्होंने 1 लाख करोड़ रुपए लूटे हैं।
हैदराबाद के आसपास की दस हजार एकड़ जमीन पर कब्जा कर लिया गया है। रेवंत रेड्डी ने पूछा कि क्या मंत्री हरीश राव को चुनाव आयोग के आदेशों और नियमों की जानकारी नहीं थी कि बीआरएस पार्टी ने रैतु बंधु के खिलाफ साजिश रची है और किसानों को धोखा दिया।
केंद्रीय मंत्री और बीजेपी Telangana प्रदेश अध्यक्ष किशन रेड्डी ने आलोचना की कि अगर बीआरएस और कांग्रेस पार्टियां रायतू बंधु के मामले में नाटक कर रही है, रायतू बंधु को चुनाव अधिसूचना से पहले क्यों नहीं दी गई, उन्होंने पूछा।
बीआरएस और कांग्रेस पार्टियां इस बात से नाराज थी कि वे एक ही है, उन दोनों को पारिवारिक पार्टियों के रूप में चिन्हित किया गया है। उन्होंने टिप्पणी की है कि बीजेपी पारिवारिक पार्टियों को नहीं छोड़ेगी। लोगों ने बीआरएस और कांग्रेस शासन को देखा है और भाजपा को वोट देने की अपील की है।
एमएलसी कविता ने तंज कसते हुए कहा कि रायतू बंधु भुगतान के बारे में शिकायत करके कांग्रेस ने एक बार फिर किसान विरोधी प्रदर्शन किया है। उन्होंने कांग्रेस नेताओं से उन लोगों पर ध्यान देने को कहा जिन्होंने किसानों का पैसा हड़प लिया।
कविता, जिन्होंने चुनाव आयोग द्वारा भुगतान के लिए रायतू बंधु की अनुमति वापस लेने पर प्रतिक्रिया व्यक्त की है, ने इस हद तक प्रतिक्रिया दी। उन्होंने आरोप लगाया कि कांग्रेस नेताओं के आचरण के कारण कर्ज माफी भी पूरी नहीं हुई।
उम्मीदवार समरेड्डी सुरेंद्र रेड्डी ने मलकपेट निर्वाचन क्षेत्र के लोगों से भाजपा को वोट देने और अपने सुनहरे भविष्य के लिए जीतने का आग्रह किया। चुनाव अभियान के तहत न्यू सैदाबाद कॉलोनी में कार्यकर्ताओं के साथ बड़े पैमाने पर डोर टू डोर अभियान चलाया गया।
मलकपेट बीजेपी उम्मीदवार समरेड्डी सुरेंद्र रेड्डी ने कहा कि अगर उन्हें मौका मिला तो वह हमेशा लोगों के बीच रहेंगे और जनता की समस्याओं का समाधान करेंगे।
उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री मोदी द्वारा प्रदान किया गया सुशासन मलकपेट के लोगों को भ्रष्टाचार मुक्त शासन प्रदान करने के लिए संघर्ष कर रहा है। उन्होंने विश्वास जताया कि Telangana राज्य का भविष्य भाजपा की डबल इंजन सरकार होगी। उन्होंने कहा कि एमआईएम की गुंडागर्दी से छुटकारा पाने के लिए बीजेपी की जीत जरूरी है। उन्होंने विश्वास जताया कि इस बार मलकपेट में भगवा झंडा लहराएगा।
पूर्व सांसद वी एच हनुमंत राव ने अंबरपेट विधानसभा क्षेत्र में चुनाव प्रचार किया। नलाकुंटा में घर घर जाकर कांग्रेस पार्टी की छह गारंटी के बारे में बताते हुए वह एक स्त्री की दुकान पर गए और अपनी शर्ट खुद ही इस्त्री की।
वीएच ने विश्वास जताया कि कांग्रेस पार्टी आगामी चुनाव में 70 सीटों के साथ जीत हासिल करेगी। उन्होंने कहा कि 2 लाख नौकरियों की पहचान की जाएगी और कार्यकर्ताओं को उचित न्याय दिया जाएगा। इस कार्यक्रम में पूर्व पार्षद करुगंती श्रीदेवी, गरगंती रमेश, नल्लाकुंटा मंडल अध्यक्ष लक्ष्मण, वरिष्ठ नेताओं और अन्य लोगों ने भाग लिया।
अलग Telangana के गठन के बाद एआईसीसी के संयुक्त सचिव कन्हैया कुमार ने बिना किसी कार्यान्वयन के वोट मांगने के लिए पार्टी के उम्मीदवार को पूरी तरह से हराने का आह्वान किया है। विधानसभा चुनाव अभियान के तहत उन्होंने मुशीराबाद कांग्रेस पार्टी के उम्मीदवार अंजन कुमार यादव की जीत के लिए पठान बस्ती में आयोजित एक सार्वजनिक बैठक में भाग लिया। उन्होंने इस बात पर अफसोस जताया कि पानी फंड नियुक्तियों के नाम पर बनी Telangana सरकार को उनकी बिल्कुल भी परवाह नहीं है और वह उस परिवार के कल्याण के बारे में सोचती है।
कन्या कुमार ने तर्क दिया है कि टीआरएस पार्टी को बीआरएस पार्टी के बजाय आरएसएस पार्टी में बदलना बेहतर होता। उन्होंने आरोप लगाया कि बीआरएस हर तरह से भाजपा को अप्रत्यक्ष समर्थन देगी। उन्होंने चुनाव में किए वादे पूरे करने और जनता को धोखा देने वाली इन पार्टियों को चुनाव में हराने का आह्वान किया। बीआरएस केसीआर, केटीआर, कविता को बाय बाय कहने को कहा।
आने वाले चुनाव के मद्देनजर हैदराबाद में बड़े पैमाने पर नकदी वितरण किया जाएगा। पार्टी के नेता और उनके समर्थक पैसे बांटते पकड़े जा रहे हैं। हाल ही में मेडचल जिले के जवाहर नगर निगम के अंतर्गत मोहन राव नगर कॉलोनी में मल्ला रेड्डी कॉलेज के कर्मचारियों को घर घर पैसे बांटते हुए कांग्रेस नेताओं ने पकड़ा था। कांग्रेस पार्टी की महिलाओं ने उन्हें पकड़कर पिटाई कर दी।
मंत्री मल्ला रेड्डी के बारे में कहा जा रहा है कि वह अपने समर्थकों के साथ पैसे बांट रहे हैं। चुनाव आचार संहिता का उल्लंघन कर अपने नेता को वोट देने के लिए पैसे बांट रहे लोगों को कांग्रेस नेताओं ने जवाहर नगर पुलिस के हवाले कर दिया। कांग्रेस नेताओं ने कहा कि मंत्री मल्ला रेड्डी हार के डर से मेडचल में पैसे बांट रहे हैं। कहा कि कांग्रेस Telangana के विकास के लिए काम कर रहे हैं। आरोप है कि विकास नहीं होने से चुनाव के दौरान वोट खोने के डर से पैसा बांटा जा रहा है। उन्होंने विश्वास जताया कि चाहे कोई भी पैसा बांटे, चाहे कुछ भी करे, लोग कांग्रेस के पक्ष में है। कांग्रेस पार्टी Telangana में सत्ता में आएगी।
मंत्री मल्ला रेड्डी की बहू प्रीति रेड्डी ने कहा कि कांग्रेस नेता धमकी दे रहे हैं। चुनाव से पहले उनके ये हाल है तो सोचिए कि बाद में क्या होगा।
प्रीति रेड्डी ने कहा कि अगर वे जीतने से पहले इतनी अराजकता करते हैं तो लोगों को सोचना चाहिए कि अगर वे जीतेंगे तो और क्या होगा। उन्होंने आरोप लगाया कि अगर उन्होंने अपना अभियान चलाया तो उन पर अनावश्यक हमले होंगे।
गुरु नानक जयंती के मौके पर मंत्री तलसानी श्रीनिवास यादव ने गुरुद्वारा जाकर पूजा अर्चना की।
उन्होंने कहा कि गुरु नानक सभी के लिए आदर्श थे। सिखों के रीति रिवाज आपसी सद्भाव की मिसाल है। सभी को उनके पद चिन्हों पर चलना चाहिए। इस अवसर पर सिख समुदाय के अनेक लोग उपस्थित थे।
कुकटपल्ली विधायक माधवराम कृष्णा राव ने सुझाव दिया है कि आपको विकास के बारे में सोचना चाहिए और वोट करना चाहिए। निर्वाचन क्षेत्र बीआरएस पार्टी के उम्मीदवार माधवराम कृष्णा राव ने पार्षद मंडाडी श्रीनिवास राव के साथ केपीएचबी में जन आशीर्वाद रैली में भाग लिया।
इस अवसर पर विधायक माधवराम कृष्णा राव ने कहा कि जब चुनाव का समय नजदीक आ रहा है तो सभी को सोच समझकर मतदान करना चाहिए। सुझाव दिया। एक ऐसे व्यक्ति के रूप में जो हर दिन उपलब्ध है, उन्होंने पिछले दस वर्षों से हजारों करोड़ रुपए के साथ कई विकास और कल्याण कार्यक्रमों के साथ सभी निर्वाचन क्षेत्रों का विकास किया है।